Hey guys welcome to my new blog तो आज का ब्लॉग भी बहुत ही खास होने वाला है। तो आज वही नॉर्मल सा दिन है, सो के उठे हैं फ्रेश वगैरह हो गए हैं और हॉर्लिक्स वगैरह भी पी लिए हैं। आज ब्रेकफास्ट वैसा करने का मन है नहीं तो ब्रेकफास्ट आज करेंगे नहीं, सीधा लंच ही करेंगे। तो आप लोग को दिखाएँगे कि लंच में क्या क्या खाएँगे, मम्मी ने क्या बनाया तो वो आपको बाद में दिखाते हैं। मुझे एक आप लोग से बात करना है तो पहले वो बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो बात यह है कि मेरे चैनल पे जल्दी हंड्रेड सब्सक्राइबर होने वाला है या फिर अभी तक हो भी गया होगा, क्योंकि वीडियो जो है वो एक दो दिन बाद आता है। तो अगर हो गया है तो thank you so much, आप लोग ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। और अगर नहीं हुआ है तो प्लीज़ जल्दी जल्दी subscribe करें ताकि जल्दी जल्दी हम ग्रो अप करें और नई नई वीडियो आप लोग और नए नए अच्छे अच्छे कंटेंट देखने को मिले। देखते हैं मम्मी आफ्टरनून में क्या बनाएगी तो वो आप लोग को दिखाते हैं। बाकी वही एग्ज़ाम है अभी तो पढ़ाई लिखाई भी करना है तो कुछ दिखाएँगे वैसा खास नहीं। तो सीधा आप लोग को आफ्टरनून में मिलते हैं लंच के टाइम।
तो आज लंच में मम्मी ने चिकन बनाया था, साथ में रोटी था और ऑनियन भी था। तो चलिए इसे खाते हैं, फिर आप लोग को बताते हैं कैसा लगा।
तो लंच तो मैंने कर लिया, अब कुछ मीठा खाते हैं। तो वो मीठा क्या खाते हैं वो आप लोग को दिखाते हैं। वो जब मैंने कोल्ड फील्ड एक्सप्रेस का ट्रेन जर्नी आप लोग को दिखाया था तभी मैंने वो ख़रीदा था उस ट्रेन से। वो मुझे बहुत अच्छा लगता है पर्सनली, वो मुझे मेरे बचपन का याद मुझे दिला देता है और जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए अब आप लोग को दिखाते हैं कि आखिर वो चीज़ है क्या।
तो ये रहा वो चीज़। कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग ने अगर ये खाया है तो इसका पर पीस टेन रुपीज़ प्राइस है और मुझे ब्लैक वाला ज़्यादा अच्छा लगता है, इसीलिए मैंने ब्लैक वाला लिया। इसका और भी अलग अलग फ्लेवर आता है, पर पर्सनली मुझे और मेरे पापा को ब्लैक वाला ही पसंद है, तो इसलिए मैं ब्लैक वाला लेके आया हूँ। तो आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग में से किस किस को ये अच्छा लगता है। और ये अब देखने को बहुत ही कम मिलता है, लेकिन जब भी मिलता है तो मैं इसे ख़रीद लेता हूँ। तो चलिए अब देखते हैं आगे क्या क्या करते हैं।
तो खाना पीना तो हो गया और मीठा भी खा लिया, तो अब थोड़ा आराम करते हैं, उसके बाद फिर आप लोग से मिलते हैं शाम में। शाम तो हो चुका है, अब स्नैक्स टाइम है, तो दिखाते हैं आप लोगों की स्नैक्स में आज क्या खाते हैं। उसके बाद मुझे कल फिर से कोलकाता जाना है, मतलब कि लिलुआ जाना है, क्योंकि मेरा फिर से कल एक थ्योरी एग्ज़ाम है वो देने के लिए। और इस बार मैं आसनसोल नहीं आऊँगा, अभी तीन चार दिन वहीं पे रहूँगा, क्योंकि एग्ज़ाम एक एक दिन ही गैप करके है, तो आने का कोई है ही बात नहीं यहाँ पे, क्योंकि एक दिन के लिए यहाँ क्या करने के लिए आएंगे। तो इसीलिए तो अब वहाँ पे तीन चार दिन रहेंगे, एग्ज़ाम देंगे, उसके बाद फिर एग्ज़ाम जल्दी जल्दी अब ख़त्म हो रहा है, उसके बाद फिर आप लोग को एक्साइटिंग एक्साइटिंग ब्लॉग देखने को मिलेगा आगे। तो इसी तरह मेरे चैनल से जुड़े रहें। तो आप लोग इसी तरह प्यार दिखाते रहें हमको और subscribe ज़रूर करें मेरे चैनल को। तो चलिए अब दिखाते हैं स्नैक्स में क्या खाते हैं।
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि स्नैक्स में आज ये सब है तो ये सब खाते हैं, उसके बाद वही पढ़ाई लिखाई चलेगा, उसके बाद फिर डिनर करते हैं। तो आज मम्मी ने ठेकुआ भी बनाया है तो चलिए उसे भी टेस्ट करते हैं और आप सब कमेंट करके बताइएगा कि किस किस का ठेकुआ फेवरेट है। मेरा तो है फेवरेट।
ठेकुआ वगैरह ये सब कुछ खा लिए हैं और पढ़ाई लिखाई भी चल रहा है। अब थोड़ा सा ब्रेक लिए थे क्योंकि बहुत देर से पढ़ रहे थे, तो वही है। उसके बाद फिर डिनर करते हैं, फिर सोते हैं, फिर सुबह होके जाते हैं कोलकाता एग्ज़ाम देने के लिए। होप कि कल का एग्ज़ाम भी अच्छा चल जाए जैसे पिछला एग्ज़ाम गया। देखते हैं क्या होता है। तो चलिए अब सीधा आप लोग को डिनर टाइम में मिलते हैं, देखते हैं मम्मी डिनर में आज क्या बनाती है।
तो आज डिनर में सेका हुआ लिट्टी है, जिसका आप लोग ने इससे पहले ब्लॉग में देख लिया होगा इसका मेकिंग प्रोसेस, तो आप लोग को ज़रूर अच्छा लगा होगा वो वीडियो। तो चलिए अब इसे खाते हैं, उसके बाद आपसे मिलते हैं।
तो डिनर तो मैंने कर लिया है, जैसा कि आप लोग ने देखा कि लिट्टी था डिनर में, तो खा के बहुत ही मज़ा आया। तो चलिए आज का दिन यहीं पे ख़त्म होता है, इसके बाद अब सोएंगे और आज का ब्लॉग भी यहीं पे एंड करते हैं। अगर आज का ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को subscribe करें। तो फिर मिलते हैं कल एक और अमेजिंग ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय।